दोस्तो स्वागत आपका बहुत बहुत एक नई वीडियो में तो यह है दोस्तो हमारे पास हीरो की है यह दोस्तो व्यसक्त वाग है और आज हम इसकी सर्विस कर रहे हैं तो आज हम आपको बताएंगे जब कपलिंग रबड़ों में पिले बन जाती है तो इससे क्या रुकसान होता है और दोस्तों यह पिले बंती कैसे और अभी आपको चेक कराएंगे इसमें बहुत सारी पिले हैं और सबसे पहले दोस्तों हम इसका पाईये जाम करते हैं ब्रक लगा के पाईये जाम करेंगे फिर आपको चेक कराएंगे इसमें कितनी पिले है तो इस तरीके से पहले पया को जाम कर लेजिए और उसके बाद इस तरीके देख लेजिए कितनी इसमें पिले हैं यह देखिए इसमें बहुत पिले से बहुत नुक्सान होता है जैसे दोस्तो वैक का फिक अप कम होना चैन स्पेट की लाइफ कम होना और जब आप गेट डालते है तो भाइक उठाते तो च्बाट बस पहुत ज्यादा है इसकी करड़े कैसे चेंज करते हैं और अभी इस वाइक की चैने बहुत ज़्यादा लूज है जब दोस्तों चैन वाइक की लूज हो जाती है तो अप को बहुत जएदा प्रॉब्लम होती है, तो चलिए आपको बताते हैं किस तरीके से कप्लिंग रबडरें चेंज्ज करें, और इसां जगारो को सब्सक्राइन करें तो आप और देखते हैं, आप इसमें कैसी निकल रही हैं . mereka अगुल्ख right पृह है , निकलता है , यह है jest couple और दोसरा बेसे से बहुत ज्यादा लेट चिल गई है , और इसमें आयज्य के पहले साही है , जुगाल की सब रकिया है दोस्तो जोगाड करने के लिए दोस्तो जो वाई का टूप होता है जो पईये में पड़ता है उसके छोटे-छोटे टुकड़ी काड़ के बीच में लगाया जाता है कुपलिंग में तो आलेटी पहले से लगे हुए हैं आप लोग देखे लेजे टूप के टुकड़े पड़ लगाये तो आप लोग खोंसेच करें जोगाड बिल्ग भी ना करें और कप्लिंग रवड़ें चेंट करें अगर आपके पास बजट नहीं है तबी दुस्तो जोगाड कराएं वह भी दोस्तो लंबे समय तक नहीं चलाएं लंबे समय तो बहुत नुकसान हो सकता है तो चली आपको coupling fit करना है तो चलिए इसकी सपाई करते हैं दोस्तो अब जितना भी साफ होनाता हो चुका है चलिए अब fit करते हैं तो दोस्तो यह रही है हमारे पास hero की coupling रबने तो चलिए अब डालते हैं फिर उसके वाद wheel fit करेंगे फिर आपको दिखाएंगे इसमें पहले होती है नहीं तो चलिए फिटापट से हमें से fit कर लेते हैं दोस्तो हमें यह चार line बनी हुई है और चार coupling है इस लाइन के ऊपर coupling आपको fit करना है तो आप लोग देख देजिए वीडियो में किस तरीके से coupling fit हो रही है आपको उसी तरह coupling fit करनी है तो दुस्तो कब्लिंग fit हो चुगी है इसमें 4 coupling लगती है तो चलिए आप हम से wheel को fit करेंगे फिर आपको दिखाएंगे इसमें कितनी पले रहती है पिले रहती है नहीं तो दोस्तो हम break लगाकर पईया जाम करेंगे और आपको दिखाएंगे इसकी पिले खतम होई नहीं तो आप लोग देख लेजी इसकी पिले है बिल्कुल खतम हो चुकी है और इसमें पहले बहुत सारी पिले थी तो अभी इसमें बिल्कुल भी पिले नहीं रही है अगर आपकी भायक की कप्लिंग खराब हो जाती है तो उसे दोस्तो रेप्लेश करा लए नहीं दोस्तो बहुत सारा नुकसान हो सकता है बाएक की जब चैन ज़्यादा लूज हो जाती है तब आप लोग ध्यान ने दे तो तब भी गप्लिंग खराब हो जाती है तो आप लोग इस तरीके से आप लोग गप्लिंग बचा सकते हो बाइक की चैन पर ध्यान देना चाहिए, बाइक को कभी जटके से नहीं उटाना चाहिए टैम टू टैम सर्विस कराएं और उसमें चेक कराएं कपलिंग सही है या खराब है तो दोस्तो आसा करता हूँ, आप ये सब बाते जान गए होंगे कपलिंग कैसे खराब होती है, खराब होती है तो इसमें क्या-क्या नुकसान होते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो को में एंड करते हैं और चैनल पे पहली बारा हैं बैक से रिलेटेट A to Z सही जानकरे मिलेगी और वीडियो देखकर आप कुछ ना कुछ दोस्तो हासल कर सकते हैं